आज फिर से मैं इसी उलझन का शिकार थी। जैसे ही मैं नहाने के लिए वॉशरूम में जाती, मुझे लगता कोई अजीब सी नज़रें हैं जो मुझे देख रही हैं। मैं चारों तरफ नज़रें घुमाकर देखती, लेकिन मुझे वहाँ कोई भी नज़र नहीं आता। मेरे वॉशरूम में सिर्फ एक ही रोशनदान था जिसे मैं अच्छी तरह से बंद कर देती थी, लेकिन फिर भी ऐसा लगता था जैसे चारों तरफ दीवारों पर आंखें खड़ी हुई हैं जो मुझे देख रही हैं। मैं कोई वहमी किस्म की औरत ना थी, लेकिन मैं पूरा वॉशरूम देख चुकी थी, कहीं कुछ भी मुझे नज़र नहीं आया था। मैं जैसे ही नहाने जाती, जल्द बाहर निकल आती। कभी कभी तो मुझे लगता कि शायद मैं किसी दिमागी बीमारी में गिरफ्तार हो चुकी हूँ। आज भी मैंने बहुत जल्दी से शावर लिया था और फटाफट से कपड़े बदलकर वॉशरूम से बाहर आ गई। पिछले कुछ महीने से मेरे साथ यही हो रहा था। मुझे हर वक्त ऐसा महसूस होता कि मैं किसी की नज़रों में हूँ या मुझे कोई देख रहा है और इस बात की वजह से मैं इस कदर परेशान थी कि शायद लफ्ज़ों में अपनी परेशानी को बता नहीं सकती थी। ना तो मैं कोई जवान, खूबसूरत, हसीन लड़की थी कि मैं किसी पर शक करती, बल्कि उम्र के जिस हिस्से में थी वहाँ तो कोई भी ऐसी हरकत मुझे जैसी औरत के साथ करने का सोच भी नहीं सकता था। और मेरे घर पर हम सिर्फ दो ही शख्स थे, एक मैं और एक मेरा बेटा। मेरे पति के देहांत को सोलह साल बीत चुके थे। मेरे पति की किराने की दुकान थी और इसी किराने से हमारा गुजारा हो रहा था। अब तो मेरा बेटा भी नौकरी करने लगा था। वो सुबह को ऑफिस जाता तो शाम को ही वापस आता था। पूरा दिन घर में मेरे अलावा कोई नहीं होता था। नौकरानी भी आती और काम करके चली जाती। फिर ये कौन सी नज़रें थी जो हर वक्त मेरा दीदार करती थी। मुझे लगता कि जैसे मैं किसी के नज़रों के जाल में फंस चुकी हूँ, क्योंकि हर पल मुझे देखता है और जब ये नज़रें वॉशरूम में मुझ पर उठती हैं तो मुझे एक अजीब सी उलझन होती है। मैं अपनी तकलीफ़ को बयां नहीं कर पा रही थी कि मैं किस तकलीफ़ से गुज़र रही हूँ, क्योंकि मेरे सामने कोई ना था और ये ऐसी बात थी कि मैं अपने बेटे से भी इसका ज़िक्र नहीं कर सकती थी। वे मेरे बारे में क्या सोचता, मेरी बात को कैसे लेता। शाम को जब मेरा बेटा करण ऑफिस से वापस आया तो मैंने खाना गर्म करके सामने रख दिया। मैं किसी गहरी सोच में थी जब मेरे बेटे ने कहा कि आप किन सोचों में गुम हैं। इसकी आवाज़ पर मैं चौंक गई थी। मैंने नहीं में सर हिला दिया। मैं इसे क्या बताती जिस बात का मुझे खुद भी ठीक से पता नहीं था। बहरहाल मेरे बेटे का रवैया मुझसे उखड़ा ही रहता था। मैं इसे हमेशा बात करते हुए हिचक जाती थी।
एक बार मैं रात को करण को दूध का गिलास इसके कमरे में देने गई तो वे अपने लैपटॉप में इस कदर बिज़ी था, मेरे आने का उसे पता तक नहीं चला था। मैं इसके पास आई और साइड टेबल पर दूध का गिलास रख दिया। इससे पहले कि मैं वापस पलटती, इसके लैपटॉप पर जो मंज़र मेरी आंखों ने देखा, मेरी तो रंगत ही उड़ गई थी कि फ़ौरन ही करण ने लैपटॉप बंद कर दिया। मुझे देखकर घूरने लगा, कहने लगा, ये क्या तरीका है किसी के कमरे में आने का, आपने दरवाजे को बजाया क्यों नहीं? मैं एकदम ही घबरा गई थी। मैंने माना ये मेरी गलती थी, मुझे दरवाज़ा बजाकर आना चाहिए था, लेकिन वे मेरा बेटा था इसीलिए मैं यूं ही चली आई, लेकिन ये नहीं जानती थी कि ये सब कुछ। बहरहाल मैं कमरे से बाहर निकलकर अपने कमरे में आ गई। अपने बेड पर बैठकर अपने दोनों हाथों से अपना सर पकड़ लिया। मेरे दिमाग में अलग ख्याल जो आया उसने मेरी रूह को हिलाकर रख दिया था। नहीं नहीं, मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए, वे मेरा बेटा है, ऐसा कैसे कर सकता है। मेरा दिमाग फिर से सोचने पर मजबूर हुआ था। मेरी आंखों से तकलीफ़ के आंसू बहने लगे थे। जो कुछ मेरे दिमाग में घूम रहा था, ऐसे सोचना भी मुझे पाप लग रहा था। मैंने खुद को झटका और समझाया कि नहीं, ऐसा मुमकिन ही नहीं है, कोई भी बेटा अपनी माँ के साथ ऐसा सब नहीं कर सकता है। लड़के इस उम्र में ऐसी गलत चीज़ देख लेते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं जो मैं सोच रही हूँ। बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को नॉर्मल किया था। एक दिन मैं सहन में धुले हुए कपड़े फैला रही थी कि जब सामने घर की छत पर से मुझे लगा कि किसी कैमरे की फ्लैश मुझ पर पड़ी है। मैंने हैरानी से पलट कर देखा, किसी की परछाई सी नज़र आई जैसे वहाँ कोई खड़ा मुझे घूर रहा था। मगर जैसे ही मेरी नज़र पड़ी ऐसा लगा कोई वहाँ से एकदम पीछे हटा हो। मैंने गौर से देखने की कोशिश की, लेकिन सामने की छत मुझे उस वक्त खाली नज़र आ रही थी, लेकिन मुझे पूरा यकीन था कि कुछ देर पहले कोई वहाँ खड़ा मुझे ही देख रहा था और किसी ने शायद अपने मोबाइल से मेरी तस्वीर ली थी। मेरा दिल बुरी तरह से धड़कने लगा था। इस मोहल्ले में आए हुए हमें अभी कुछ ही महीने हुए थे और जब से मैं इस घर में आई थी मैं परेशान होकर रह गई थी। मुझे हर वक्त ये महसूस होता कि मैं किसी की नज़रों में हूँ और कोई मुझ पर ध्यान दे रहा है। आसपास के मोहल्लों में मैं कभी तक किसी से मिली नहीं थी। कुछ मेरा नेचर भी अलग अलग रहने का था और मेरा बेटा भी शक्की मिजाज का था। मोहल्ले में आते ही उसने मुझसे कहा कि आपको ज़्यादा मोहल्ले में मेल झोल बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने घर पर ही रहिएगा। करण मेरा सौतेला बेटा था। बहुत कम उम्र में ही मेरे बाप ने मेरी शादी करण के बाप से कर दी थी, क्योंकि मैं एक गरीब लड़की थी। करण के पापा मुझसे दस या ग्यारह साल बड़े थे। मेरी शादी को आठ साल ही गुजरे थे कि पति भी चल बसे। मैं सत्रह साल की थी जब मेरी शादी हुई थी।
और 25 साल की उम्र में मैं विधवा हो गई थी। पति के देहांत को अभी 16 साल ही गुजर गए थे। मैं देखने में अभी भी जवान ही लगती थी। अक्सर कहीं हम माँ बेटे जाते तो लोग मेरे बेटे से यही कहते कि शायद मैं इसकी बड़ी बहन हूँ और ये वजह थी कि करण मुझसे एक तरह की चिढ़ रखता था। वे मुझे घर से बाहर नहीं निकलने देता था। मुझे हल्के कलर के कपड़े बनाकर देता था। कहता था कि आप मेरे बाप की विधवा हैं, मुझे इसी रूप में अच्छी लगती हैं। मैंने बिल्कुल सादा हुलिया अपना लिया था। हर वक्त जब भी करण घर पर आता, घर को एक अजीब नज़रों से देखता, जैसे कि इसके पीछे से मैंने घर में किसी को बुलाया हो। चारों तरफ शहर में नज़रें दौड़ा आता। कभी मेरे कमरे में चला जाता, पूरा घर को ऐसे देखता जैसे कुछ ढूंढ रहा हो। जब मैं पूछती तो कहता, कुछ नहीं, अपने काम से काम रखो। मैं नहीं जानती थी कि इसके साथ क्या मसला था, लेकिन इस वक्त वही मेरा सहारा था। बेटा भी था और मैंने हमेशा उसे ही बेटा समझा था, इसीलिए खामोशी से इसका रवैया बर्दाश्त करने पर मजबूर थी, क्योंकि करण के अलावा मेरा कोई दूसरा सहारा न था। बहरहाल मैं अपनी ही उलझन का शिकार थी और ऊपर से बेटा भी शक्की मिजाज का था। कभी मैं ये मामला हल भी नहीं कर पा रही थी कि एक नई मुसीबत आ गई थी कि बराबर वाली छत से कोई मुझे देखता था और मेरी तस्वीर भी लेता था। कहीं यही शख्स तो मुझे वॉशरूम में मेरे दिमाग में आने वाली इस नई सोच ने मुझे फिर से हैरानी में डाल दिया था। मैंने फिर से खुद को झूठी तसल्ली दी थी क्योंकि मैं वॉशरूम का कोना कोना देख चुकी थी। कहीं ना तो कोई कैमरा लगा था, ना कोई ऐसा सुराग कि कोई झांक सके। जो भी था, लेकिन यूं किसी का छत पर छुपकर मुझे देखना भी एक गलत ही हरकत थी। एक बार मेरे घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं उस वक्त किचन में खाना बनाने में बिजी थी क्योंकि करण के ऑफिस से आने का वक्त मुझे लगा शायद वे आ गया है, लेकिन मैंने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो एक पच्चीस साल नौजवान मेरे सामने खड़ा था। तकरीबन करण की उम्र का था। मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। इसके हाथ में बिरयानी की प्लेट थी। कहने लगा कि मैं पड़ोस से आया हूँ, आप लोग शायद नए नए इस घर में शिफ्ट हुए हैं, इसीलिए माँ ने कहा कि पड़ोस के यहाँ बिरयानी दे आओ। मैंने उनके हाथ से प्लेट पकड़ी तो वे अंदर आने के लिए एकदम बैठने लगा, लेकिन मैं इसके सामने खड़ी हो गई। मैंने कहा, बेटा तुम यूं खड़े हो, मैं तुम्हें खाली प्लेट वापस करती हूँ। ये सुनकर तो वे हैरत में आ गया। कहने लगा कि मैं इतना भी छोटा नहीं हूँ कि आप मुझे बेटा कह दें। आप मुझसे बस कुछ ही साल तो बड़ी होंगी, इसीलिए मुझे बेटा बेटा मत कहें। इसकी बात सुनकर तो मैं इसे हैरत से देखने लगी थी। मैंने कहा कि मेरा बेटा भी तुम्हारी ही उम्र का है। ये बात सुनकर उसने पूरी आंखें फैलाकर मुझे देखा। कहने लगा, वे लड़का आपका बेटा है, मैं तो समझा कि आपका छोटा भाई है।
ये कहकर वे बड़े ही अरमान से घर के अंदर दाखिल हो गया। मैं तो देखती ही रह गई थी। करण के आने का वक्त भी हो रहा था, इसीलिए मेरा दिल डर के मारे कांपने लगा था। बड़ा खुले मिजाज का लड़का था। कहने लगा, आपका नाम क्या है? मैंने कहा, तुम्हें क्या मतलब, तुम मुझे आंटी कह सकते हो। इस बात पर उसने अपनी दोनों भाव ऊपर कर ली। कहने लगा कि नहीं जी, अभी आप इतनी भी बूढ़ी नहीं हुई हैं कि मैं आपको आंटी कहूँ। अच्छी खासी खूबसूरत और जवान हैं। मैं तो आपके नाम से ही आपको पुकारूंगा। यकीनन वे भी आपकी तरह बहुत खूबसूरत होगा। इससे पहले कि मैं इसके इस तरह के ऐसे अंदाज पर गुस्सा करती, कहने लगा, चलें नाम ना बताएं, एक कप चाय ही पिला दे, पड़ोसियों के भी कुछ हक होते हैं। ये कह के वे सहन पर रखी कुर्सी पर आराम में बैठ गया। मैं किचन में गई, जल्दी से प्लेट खाली की, गैस पर चाय भी रख दी। मेरा दिल इस वक्त इस बात पर घबरा रहा था कि कहीं करण आ गया तो ना जाने किस नज़रों से मुझे देखेगा, क्या सोचेगा। वे खाली घर को भी यूं देखता है जैसे कोई घर में छिपा बैठा हो। जल्दी जल्दी से मैंने एक कप चाय बनाई और इस लड़के को दी। मैंने कहा कि अपनी माँ से thanks कहना और चाय पीकर बाहर जाते हुए दरवाज़ा बंद कर देना, मुझे ज़रा किचन में काम है। ये कहकर मैं किचन में रोटी बनाने चली गई, क्योंकि करण किसी वक्त भी पहुंचने वाला था और मैं इस लड़के से ज़्यादा बातचीत करना नहीं चाहती थी। दस मिनट बाद ही खाली कप इस लड़के ने किचन के दरवाजे से मुझे अंदर पकड़ाया। कहने लगा, चाय भी आपकी तरह बहुत ही मीठी थी, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं फिर आपसे फुर्सत से मिलने आऊँगा और अपने घर वालों को भी लाऊंगा। ये कहकर वे घर के दरवाजे से बाहर चला गया और दरवाज़ा भी जाते हुए बंद कर गया। मैं तो इसकी बातें सुनकर चकरा कर रह गई थी। अभी मैं इस लड़के की बातों के बारे में सोच ही रही थी कि जब दरवाजे पर बड़ी ज़ोर से दस्तक हुई थी। मैं बुरी तरह से कांप गई थी। जल्दी से किचन से बाहर आई और मैं दरवाजे के पास पूछने लगी कि कौन है। करण की बड़ी गुस्से वाली आवाज़ मुझे सुनाई दी। कहने लगा, दरवाज़ा खोलने में दरवाज़ा खुला तो बड़े गुस्से से घर के अंदर दाखिल हुआ। मुझे कहने लगा, घर से बाहर कौन निकल रहा था? करण की आंखें इस वक्त ना जाने किस वजह से लाल थी, वे बहुत ही गुस्से में था। मेरी जुबान ना चाहते हुए भी लड़खड़ा आई थी। मैंने कहा, कोई पड़ोसी लड़का था, बिरयानी लेकर आया था। वे मेरे करीब आकर खड़ा हो गया। मेरी आंखों में आंखें डालकर कहने लगा, किससे पूछ के दरवाज़ा खोला था आपने? क्या एक बात आपको समझ नहीं आती, यहाँ कोई भी आए आप दरवाज़ा नहीं खोलेंगी, किसी से बात नहीं करेंगी। कोई ज़रूरत नहीं है पड़ोसियों से मेल जोल बढ़ाने की। अगर आप अपनी हरकतों से बाज नहीं आई तो मैं ताला लगाकर जाऊंगा कल से। ये कहते ही वे सीधा अपने कमरे में गुस्से में चला गया। अपने कमरे का दरवाज़ा भी बड़ी ज़ोर से उसने बंद कर दिया था मुझे लगता था कि जैसे मैं करण की माँ ना हूँ, उसकी खरीदी हुई गुलाम हूँ। वे मुझे सांस भी मेरी मर्जी से लेने नहीं देता था। बहरहाल मैंने खाना गर्म किया और करण के लिए खाना लगा दिया। खाने के दौरान भी वे मुझसे बार बार इसी लड़के के बारे में पूछता रहा और बार बार मुझे यही कहता रहा कि दोबारा मैं दरवाजे पर किसी को ना देख लूँ। रात को मैं अपने कमरे में लेटी तो मेरे मोबाइल पर एक अननोन नंबर से मैसेज आने लगा। इसमें लिखा था कि आप बहुत ही खूबसूरत और प्यारी हैं, मेरा दिल चाहता है आपसे जी भर के बातें करूँ और आप इतने हल्के रंग ना पहना करें, अगर आप नीले रंग के कपड़े पहने तो आप पर बहुत जचेगा, जैसे कि आपने इस दिन सहन में पहना था। ये मैसेज पढ़कर मैं बुरी तरह से घबराई थी। इसका मतलब मेरा शक गलत नहीं था, वाकई कोई था जो मुझे देखता था। देखना तो चलो समझ में आता है क्योंकि बहुत से घर थे जिसकी छतें हमारे घर से ऊंची थी और साफ साफ दिखाई देता था और मेरा किचन सहन में ही था, इसीलिए मेरा ज़्यादातर वक्त सहन में ही गुजरता था। लेकिन जो नज़रें मुझे खुद पर अपने वॉशरूम में उठती हुई महसूस होती थी वे मुझे जीते जी मारती थी। मैंने फ़ौरन से मैसेज डिलीट किया और मोबाइल ऑफ कर दिया। मैं इसी वक्त पसीने से तैर हो चुकी थी, पर मुझे अजीबो-गरीब सी घबराहट छाने लगी थी। कौन था जो मेरी ज़िंदगी में और जहर घोलने की कोशिश कर रहा था। मैंने अपनी ज़िंदगी कभी भी खुशी में नहीं गुजारी थी। करण के पापा भी ऐसे ही थे, शक्की मिजाज के, और शायद मुझ पर इसीलिए इतना शक करते थे कि मैं कम उम्र भी थी और वे मुझसे ग्यारह साल बड़े थे। मैं खूबसूरत भी बहुत थी, इसीलिए हर वक्त उनके शक का निशाना बनी रहती। उन्हें लगता कि पता नहीं मैं किसी दूसरे लड़कों के चक्कर में चल रही हूँ। मैं बार बार उन्हें रो रो कर यकीन दिलाती, लेकिन उन्हें यकीन आता ही नहीं था। वे हर वक्त मेरे साथ किसी शाये की तरह रहते थे। और जब वे बीमार रहने लगे तो सारी जायदाद करण के नाम कर दी और इसके कान में बस यही भरते रहे कि इस औरत का ख्याल रखना, इसे कभी भी घर की मालकिन ना बनाना, इसे पाई पाई से मोहताज रखना, कहीं ये भाग ना जाए, ये खूबसूरत है, इससे कोई भी शादी कर लेगा और तुम अकेले बेसहारा रह जाओगे। मैं चाहता हूँ सारी ज़िंदगी ये मेरे नाम पर ही गुजारे, सारी ज़िंदगी तुम्हारी माँ बनकर रहे। ये वे आखिरी लफ्ज़ थे जो मेरे पति ने मेरे बारे में अपने बेटे के दिमाग में किसी जहर की तरह भरे थे और वही जहर अब करण मेरे साथ उगलता रहता था। इसने कभी मेरी इज्जत माँ की हैसियत से नहीं की थी, मुझे कभी अपनी माँ की जगह भी नहीं दी थी। मैं बस इसके बाप की दूसरी बीवी थी। एक रोज़ मैं किचन में काम कर रही थी कि अचानक से मेरे दुपट्टे पर आग लग गई। मैं चिल्लाती हुई सहन में आ गई। जैसे ही मेरी चीखें तेज़ हुईं, बराबर वाली छत पर वे नौजवान खड़ा था। मुझे चिल्लाते हुए देखा तो फ़ौरन से नीचे उतर और अपने घर की दीवार लांघ कर मेरे घर में आ गया। इसने फ़ौरन से मेरा जलता दुपट्टा दूर फेंका, वरना मैं शायद बुरी तरह से जल जाती। उस वक्त बहुत घबराई हुई थी। इस नौजवान ने फ़ौरन से सामने रस्सी पर पड़ी चादर उतार कर मुझ पर लपेट दी। मुझसे पूछने लगा कि मुझे कोई नुकसान तो नहीं हुआ। मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी कि अचानक उसी वक्त मेरे घर का दरवाज़ा खुला, सामने करण था। इस वक्त इस लड़के को मेरे पास खड़ा देखकर गुस्से से मेरे पास आया और इस लड़के का गिरवान पकड़ लिया और इससे गुस्से से पूछने लगा, कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में आने की। मैंने कहा, करण इसका गिरवान छोड़ो, इस लड़के ने तो मेरी जान बचाई है। मेरे दुपट्टे को आग लग गई थी, हालांकि कभी भी सहन में गिरा हुआ दुपट्टा जल रहा था। मेरी बात सुनकर इसने गुस्से भरी नज़रों से मुझे देखा, कहने लगा, तुम चुप रहो समझी, तुमसे तो मैं बाद में बात करूँगा। इस तरह हथकड़ियों से किसी और को बेवकूफ़ बनाना। मुझे ये कहकर इस लड़के का गिरेबान पकड़ते हुए जोड़ने लगा, कहने लगा, तुम जिस मकसद के लिए यहाँ आते हो ना, मैं वही कभी पूरा नहीं होने दूंगा। मैंने कहा, करण तुम गलत समझ रहे हो, मैं माँ हूँ तुम्हारी, क्यों मुझे इन बातों से जलील कर रहे हो। मैं रोने लगी। इस लड़के ने एक झटके से अपना गिरेबान करण से छुड़वाया, कहने लगा कि मैं इंसानियत के नाते यहाँ पर आया था, उनका दुपट्टा जल रहा था, उनको आग लग सकती थी, मेरा और कौन सा मकसद हो सकता है। अपनी घटिया सोच अपनी हद तक ही रखो तो सही होगा। करण इस लड़के से कहने लगा था कि क्यों, क्या ये तुम्हारी माँ लगती है, क्यों आए थे यहाँ इन्हें बचाने, दुपट्टा जल रहा था तो जलने देते, तुम्हें क्या तकलीफ़ थी। ये सुनकर मैं हैरत से करण की तरफ देख रही थी, यानी कि इसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था कि मैं जलूँ या मरूँ। जो लड़का कहने लगा कि ये मेरी कुछ भी नहीं है, नहीं जानता मैं इन्हें, लेकिन अगर उन्हें कुछ भी नुकसान पहुंचेगा और मैं आगे देखूंगा तो मैं ज़रूर उन्हें बचाने आऊँगा, तुमसे जो होता है कर लो। ये कहना था कि मैं करण ने उसके मुंह पर एक थप्पड़ मार दिया। इस लड़के ने भी अपना हाथ नहीं रोका था, दोनों ही गुस्से से लाल हो चुके थे। ये देखकर तो मैं परेशान होकर रह गई थी। बड़ी मुश्किल से मैंने दोनों को पीछे हटाया। इस लड़के के आगे हाथ जोड़े कि तुम जाओ यहाँ से। वे लड़का करण को घूरता हुआ दरवाजे से जाने की बजाय इसी दीवार को लांघ कर वापस गया था। ये देखकर करण बड़े अजीब अंदाज से मेरे पास आया, मेरी दोनों बाजू पकड़ ली और कहने लगा, तो यहीं से बुलाती हो तुम अपने आशिक को। फिर कहने लगा कि जो तुम चाहती हो मैं होने नहीं दूंगा, मैं तुम्हारा गला दबा दूंगा, इसी सहन में तुम्हें मार कर दफना दूंगा, लेकिन ये मत समझना कि तुम्हें छोड़ दूंगा। वे तो जैसे सारी तमीज़ ही भूल गया था। इसके बाद करण घर के बाहर ताला लगाकर जाने लगा। इसने बराबर घर की दीवार पर करण की बाई लगवा दी थी ताकि कोई भी घर पर ना आ सके। रात को मेरे मोबाइल पर एक ऐसा मैसेज आया था कि मेरे होश उड़कर रह गए थे। इस मैसेज पर लिखा था कि मैं वॉशरूम में आऊँ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। ये सुनकर मेरे होश उड़ गए। अब तक मैं शक ही समझ रही थी कि शायद ये मेरा वहम है कि कोई वॉशरूम में मुझे देखता है, लेकिन ये सच था, मेरा वहम नहीं था। कौन था वे शख्स? मेरा दिल बैठने लगा था। मैंने मोबाइल ऑफ करके रख दिया, लेकिन फिर भी मुझे पूरी रात नींद नहीं आई। जागती रही। सुबह जब मेरी नौकरानी आई तो मैं बुखार में पड़ी थी। मैंने इसकी मिन्नतें की कि वो एक रात मेरे पास रुक जाए, मैं बीमार हूँ, कोई ख्याल रखने वाला नहीं है। वो मेरी बात सुनकर मान गई। रात हुई, करण के आने का वक्त हुआ तो मैंने नौकरानी को अपने कमरे में छिपा लिया। मैं नहीं चाहती कि करण को इस बात का पता लगे कि घर पर मेरे अलावा कोई और भी है। मैंने करण को खाना दिया और अपने कमरे में जाते ही कमरे की लाइट बंद कर दी और ख़ुद कमरे में छिप गई, क्योंकि जो कोई भी था वे मेरे कमरे में आकर मुझे झांकता था। वॉशरूम में कोई कैमरा न था। मैंने अपनी नौकरानी को चादर ओढ़ाई और उसे वॉशरूम जाने के लिए कहा। वे वॉशरूम चली गई थी। मैं अपने कमरे के पर्दों के पीछे छिप गई। कुछ देर बाद यही हुआ था। मेरे कमरे का दरवाज़ा बड़ी आहिस्ता से खुला था। एक शख्स खुद पर कोई शाल ओढ़े मेरे एक कमरे में दाखिल हुआ और पहले वॉशरूम के दरवाजे के छोटे से हॉल से वॉशरूम के अंदर से झांकने लगा। मैं फ़ौरन पर्दे से बाहर निकली और पीछे से इस शख्स को दबोच लिया और शोर मचा दिया। वे शख्स मुझे अंधेरे में नज़र तो नहीं आ रहा था, मगर वे मुझसे अपने आप को छुड़वा रहा था। शोर की आवाज़ से करण मेरे कमरे में आ गया। जैसे ही लाइट खोली, नौकरानी भी वॉशरूम से बाहर निकल आई। सामने खड़े शख्स को देखकर मेरे होश उड़ गए थे। वे मेरा पहला पति था जिससे मेरी बचपन में ही शादी हुई थी, लेकिन वे शादी के बाद मुझे छोड़कर चला गया था। फिर मालूम हुआ कि इसने किसी और से शादी कर ली है और मुझे तलाक दे दिया था। इसे यहाँ देखकर मुझे हैरत हुई थी। वे बताने लगा कि इसे एक दूसरी लड़की पसंद थी, इसीलिए उसने शादी कर ली थी और मुझसे तलाक लेकर चला गया था। लेकिन शादी के चंद साल बाद ही इस लड़की की मृत्यु हो गई और इस शख्स ने दूसरी शादी नहीं की। अपने बेटे को भी अकेला ही पाला है। लेकिन इसने मुझे अपने घर के बराबर वाले घर में देखा तो इसे मेरे बारे में मालूम हुआ तो इसे अफसोस होने लगा। वे मुझे अपनाना चाहता था, वे इस मामले में कई बार करण से भी बात कर चुका था, लेकिन करण नहीं माना। इसीलिए इसने अपने बेटे को हमारे घर भेजना चाहा, लेकिन करण की इससे भी लड़ाई हो गई। जब भी मैं नहाने जाती थी, दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ उसके कमरे के बाथरूम में जाती थी और वे दीवार लांघ कर मेरे घर आ जाता था। पहले ये देखता कि कहीं मैं जल्दी बाहर तो नहीं आ जाऊंगी, फिर वे मेरे मोबाइल को खोलकर इसमें से मेरा नंबर लेने लगता कि मुझसे बात कर सके। ये सब सुनकर इस शख्स ने करण की मिन्नतें की, वे मेरे साथ जुल्म ना करे और मेरी शादी इससे करवा दे। पहले तो करण नहीं माना, लेकिन बाद में इसने खुद मेरी शादी इस शख्स से करवा दी। धन्यवाद दोस्तों, आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें नीचे comment बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल WaniVoice को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।